हाई दिस इस सुशील फ्रम वीर सुशी मिजिक और आज हम डिसकस करेंगे कि एबल्टन में कैसे हम फाइल्स को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं तो यहाँ पर मेरे पास एक न्यू लाइव सेट ओपन है तो इसमें जितने भी मेडी ट्रैक्स हैं मैं उनको डिलीट कर दूँगा अभी के लिए हम यह मान कर चल रहे हैं कि हमारे पास एक मिक्सिंग का प्रोजेक्ट आया और हमें सभी आडियो फाइल इंपोर्ट करनी है लेकिन आपने इसको आफ रखना है इसका मतलब यह है कि जब भी आप लॉंग सेंपल्स इंपोर्ट करोगे बल्टन में तो इसको टेंपो वाइज वाप नहीं करेगा अब हमारे पास जो प्रोजेक्ट आया उसमें से हमें फाइल्स को इंपोर्ट कर लेना है आप फाइल्स अब अगर मैं लूप पर क्लिक करूंगा तो उसके नीचे का सारा रिजन आटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा स्टेम्ज एक्सपोर्ट करने के लिए हम फाइल पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप्शन आएगा एक्सपोर्ट ऑडियो स्लैश वीडियो का जिससे हम कंट्रोल शिप्ट आर से भी उपन कर सकते हैं तो ये विंडो ओपन हो जाएगा जिससे हम एक्सपोर्ट लेंगे इसमें सबसे उपर आपको rendered track की options आएंगे इसमें हम decide करेंगे कि हम master export लेना है all individual tracks लेने हैं सिरफ select कियो है tracks लेने हैं या single single tracks का export हमें लेना है इसमें हम return tracks को भी export कर सकते हैं तो stems के लिए all individual tracks का option लेंगे हमने loop locator set किये थे तो already यहां पर हमारे पास audio की length आ गई है यहां पर desired sample rate चूज करेंगे अभी जैसे के मेरा project 48 kHz पर है यहां पर हम file type wave select करेंगे bit depth और dither option को same रहने देंगे अगर आप mp3 export भी लेना चाहते हैं तो mp3 setting को on करेंगे अभी के लिए मैं सिर्फ wave export लूँगा export button पर click करेंगे तो हमारे सामने एक dialogue box open होगा जहां पर मैंने already एक place चूज कर रखा है stems export करने के लिए यहां पर मैं एक prefix दे दूँगा जो कि सभी files के सामने लिखा हुआ आएगा अभी save पर click करते हैं तो ableton rendering करेगा और सभी files का export ले लेगा तो यहां पर render complete हो गया है अब मैं folder में जाऊंगा और stems folder में exports को चेक करूँगा तो यहां पर मेरे पास stems आ चुकी है इन में से जो last की तीन फाइले हैं उन में से दो return track है और last में master track है तो हो सकता है कि इन तीन files का आपका use कम हो लेकिन उसके ऊपर हमारे पास individual tracks export हो चुके हैं तो इस तरीके से आप अपने project में stems को import या export कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो please इसे like कीजिए और share कीजिए अपने friends के साथ ताकि उनको भी यह learning मिल सके अगर आप इस channel पर नए हैं तो इस channel को subscribe कीजिए and hit the bell icon ताकि जब भी हम कोई video release करें तो उसका notification आपको जा सके और अगर आप हमारे channel को support करना चाहते हैं तो नीचे दिये गए description के link पर click करके आप हमें support कर सकते हैं ताकि हम आपके लिए और भी बहतर content बना सके